एक कांत ताह करता बुद्धी का निशेद समाप्त हो चाने पर भी, शिष्य को नई शंका उत्पन होती है, कि जीव कर्म का भोकता नहीं है, सद्गुरो के रूप में श्रीमद शिष्य की संका का समाधान करते हुए कहते हैं, कि हे शिष्य कर्मों के उदाय रूप फल, अर्थात अपनी भूल से उत्पन राग द्वेश रूप अध्यवसान का यह जीव भोकता है, वास्ता में तो प्रत्येक जीव अपने स्वाभाव का ही भोकता है, करता है, जीव कर्म करता कहो पर भोगता नहीं सोय क्या समझे जड़ कर्म जो फल दाता वह होय फल दाता इश्वर गिने भोगता पना सधाय ऐसा इश्वर माने तो इश्वर ताही जाय इश्वर सिद्ध हुए बिना जगत नियम नहीं होय अतह शुभा शुभ कर्म का भोग्य स्थान नहीं कोय अतह शुभा शुभ कर्म का भोग्य स्थान नहीं कोय भाव कर्म निज कल्पना ताते चेतन रूप जीव वीर जब सुरत हो ग्रहन करे जड़ दूप जहर सुधा समझे नहीं जीव खाय पलपाय यो ही शुभा शुभ कर्म का भोग्य स्थान नहीं एक रंक अरू एक नप इत्यादिक जो भेद कारण बिना न कार्य हो यही शुभा शुभ वेद पलदाता इश्वर बने इसमें नहीं धरूर कर्म स्वयम से परण में होय भोग से दूर उन उन भोग्य विशेश के सानक द्रव्य स्वभाव गहन बात है शिश्य है कही संखेप बताए गहन बात है शिश्य है कही संखेप बताए गहन बात है शिश्य है कही संखेप बताए कही संखेप बताए च्यों हम बनार की श लूड़ीन ये लिएती शाम गहन बताए ये लिवाव कि भन र्लाब बताए झाल झाल झाल